आज की हमारी रेसिपी में ना ही तो हमने चावल के आटे का इस्तेमाल किया है, ना ही हमने मैदा का इस्तेमाल किया है, लेकिन ये रेसिपी इतनी क्रिस्पी और क्रंची बनती है कि त्योहारों पर अगर आप अपने मेहमानों को ये namkeen खिलाएंगे तो वो बार-बार इसकी रेसिपी ही पूछेंगे आपसे। हेलो एवरीवन, मैं हूँ Deepti. तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की हमारी रेसिपी। तो सबसे पहले हम लेंगे एक पैन और इसके अंदर हम डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल। आप चाहें तो देसी घी भी ले सकते हैं। जैसे ही ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, इसके अंदर हम डालेंगे एक चौथाई कप मूंगफली और इसको हम भून लेंगे। थोड़ा-थोड़ा चलाते रहेंगे और मीडियम टू लो आंच पर हम इसको अच्छा सा भून लेंगे। जब तक इसमें से चटकने की आवाज़ ना आने लगे तब तक हम मूंगफली को भून लेंगे। और ये देखिए मूंगफली भुन गई है, इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसी पैन में हम आंच को बिल्कुल धीमा कर देंगे और इसमें डालेंगे हम एक चौथाई कप काजू और बादाम। इन दोनों को ही मैंने बीच में से आधा कर लिया है, आप चाहें तो साबुत भी ले सकते हैं। और इसको डाल देंगे और इनको भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। काजू भूनते वक्त गैस को थोड़ा सा सिम रखें क्योंकि ये बहुत जल्दी जल जाते हैं। तो धीमी आंच पर हम इन्हें दो मिनट तक सेंक लेंगे। और ये देखिए हल्के हल्के गुलाबी होने लगे हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप कटा हुआ नारियल, इसको इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको भी भून लेंगे। और ये देखिए साथ ही भूनते हुए दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर डालेंगे थोड़े से करी पत्ते, वो भी इसी समय भुन जाएंगे और बहुत ही अच्छा फ्लेवर देते हैं इसके अंदर। ये थोड़े से देखिए इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा चला देंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच खसखस, इसको डालकर भी हम एक मिनट तक और भून लेंगे। और ये सारा सामान हमारा बहुत अच्छे से भुन जाएगा, बहुत ही क्रिस्पी हो जाएगा। भूनने से इनका स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो ये खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। और ये देखिए अच्छे से भुन गया है, सब पे देखिए हल्का सा कलर आ गया है और हमें ऐसा ही चाहिए। बहुत ज़्यादा अगर हम इसमें कलर ले आएंगे तो बाद में ये कड़वे लगेंगे खाने में। तो ये एकदम परफेक्ट कलर आ चुका है। इनको निकाल कर एक प्लेट में अलग रख लेंगे। और चलिए चलते हैं अब आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पर ले लिया है मैंने एक सॉस पैन और इसके अंदर हम डालेंगे एक कप और एक चौथाई कप पानी। इसको गर्म होने के लिए रखेंगे तेज़ आंच पर। साथ ही इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच नमक और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल। और अब इसमें हम एक उबाल आने देंगे। और ये देखिए हमारा पानी बहुत अच्छे से उबल गया है। अब गैस को हम कर देंगे बंद और इसके अंदर अब हम डालेंगे एक कप रवा। और आप मोटा वाला या महीन वाला कैसा भी रवा ले सकते हैं। और इसको इसमें डाल देंगे अच्छे से। अब हम मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद हम इसको ढककर पाँच मिनट के लिए अलग साइड में रख देंगे। और तब तक हम तैयार कर लेते हैं इसके लिए एक मसाला। तो यहाँ पर लिया है मैंने आधा चम्मच रेगुलर सफ़ेद नमक, आधी चम्मच ले लिया है मैंने कुटी हुई काली मिर्च और एक चम्मच लिया है मैंने चाट मसाला। तो अब हम इसको पीस लेंगे। हम इसको इसलिए पीसेंगे क्योंकि जब बहुत महीन हो जाते हैं मसाले तो बहुत अच्छे से वो चिपक जाते हैं। जब मसाले थोड़े से मोटे होते हैं, दरदरे होते हैं तो वो अच्छे से नमकीन पर चिपकते नहीं हैं और तली पर बैठ जाते हैं और नमकीन हमारी बिल्कुल फीकी लगती है। तो वो इसीलिए है, जब आप मसालों को बहुत महीन पीस लेंगे तो वो पूरे पे अच्छे से चिपक जाते हैं नमकीन पे, फिर वो नीचे नहीं बैठते हैं। चलिए इसको एक तरफ रखते हैं। अब देख लेते हैं रवा, और ये देखिए अच्छे से रवा फूल गया है और इसको निकाल लेते हैं। आपको इतना इसको ठंडा करना है कि आप इसे छू सकें, पर बिल्कुल भी पूरा ठंडा नहीं करना है। तो ये छूने लायक हो चुका है। अब इसको हम थोड़ा सा मसल कर चिकना कर लेंगे। ये देखिए हमने बहुत अच्छे से रवा मसल लिया है और ये देखिए बहुत अच्छे से हमारा रवा चिकना हो गया है, मसल लिया है मैंने इसको। तो इसमें अब हम मिलाएंगे दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। ये मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू हैं जिन्हें मैंने कद्दूकस कर लिया है। महीन वाले छोटे वाले ग्रेटर से इनको अच्छे से मैंने घिस लिया है, जिससे इसमें कोई भी लम्स ना आए। तो इसको इसमें मिला देंगे। एक बार और अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए डो हमारा एकदम तैयार हो चुका है। तो चलिए फिर इसको भरते हैं। यहाँ मैंने ले लिया है सेव बनाने वाली मशीन और आप देख सकते हैं मैंने सबसे छोटी वाली जाली का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं यहाँ पर। तो इसको इसमें मैं लगा दूंगी और अंदर से हम ग्रीस कर देंगे इसको, जिससे कि डो हमारा चिपके नहीं और बहुत ही ईजिली काम हो जाए। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल सब में लगा दिया है और अब हम इसके अंदर डो भर देंगे। डो भर दिया है और देखिए इसको ऊपर से कस देंगे, अच्छे से कस गया है। चलिए फिर चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ मैंने लिया है रिफाइंड ऑयल और इसको गर्म होने के लिए रख दिया था। यहाँ पर आंच हमारी रहेगी मीडियम टू हाई और ये देखिए ऑयल हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। तो चलिए फिर इसमें निकाल लेते हैं सेव और देखिए कितने इजीली निकल रहे हैं सेव। दो मिनट तक हम इनको बिल्कुल भी नहीं छुएंगे, इनको ऐसे ही रहने देंगे। तो देखिए दो मिनट हो गए हैं और इस साइड से देखने पकना शुरू हो गए हैं, अच्छे से कलर भी आने लगा है। तो इसको हम पलट देंगे। दो से तीन मिनट हम एक साइड सेकेंगे और दो से ही तीन मिनट हम दूसरी साइड भी सेक लेंगे। हमें बस इतना ही पकाना है। और ये देखिए बहुत अच्छे से हमारे सेव पक गए हैं। इनको हम छान लेते हैं और एक टिश्यू लगी प्लेट पर हम इसको निकाल लेते हैं, जिससे इसमें जितना भी एक्सेस ऑयल होगा वो निकल जाएगा। और इसी तरह से हम सारा डो बना लेंगे। ये देखिए मैंने एक परात में इनको निकाल लिया है, जिससे इसमें मसाला मिक्स करना इजी हो जाएगा। और इन पर अब हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स जो हमने पहले फ्राई करके रखे थे, ये भी हम इस पर डाल देंगे। और अब हम डालेंगे मसाला। मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच मसाले का इस्तेमाल किया है, आप अपने स्वाद के हिसाब से इसमें मसाला डाल सकते हैं। तो इसमें हमने मसाला डाल दिया है और बहुत ही हल्के हाथों से हम इनको मिलाएंगे। अगर बहुत ही कस के हाथ चला देंगे तो ये बिल्कुल चूरा हो जाएगा, क्योंकि ये इतनी क्रिस्पी हैं तो ये बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़े हो जाएंगे। बहुत हल्के हाथों से जब आप मिलाएंगे तो देखिए एकदम परफेक्ट साइज़ के ये अपने आप ही टूट जाएंगे।
और ये देखिए हमने बहुत अच्छे से इनको मिक्स कर दिया है। आप टेस्ट करके एक बार देख सकते हैं कि इसमें नमक एकदम सही है कि नहीं, और अगर कम हो तो और डाल सकते हैं। और देखिए इस तरह से हम सारा मिला देंगे और ये बहुत अच्छे से मिल गया है। और ये देखिए देखने में कितनी अच्छी लग रही है हमारी नमकीन। चलिए इसको सर्व करते हैं। और लीजिए तैयार है आपकी बहुत ही क्रिस्पी रवा और ड्राई फ्रूट्स की नमकीन। और इसे आप चाय के साथ एंजॉय करें, होली पर बनाएं, त्योहारों पर बनाएं, बहुत अच्छा लगेगा सबको खाने में। ये ये बहुत ही टेस्टी बनती है। और आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। और ऐसी ही इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। And thank you for watching.